नमस्कार दोस्तों, welcome to StudyIQ IAS। My name is Chand Kuba. दोस्तों, आज सिखों के प्रथम गुरु श्री Guru Nanak Dev जी का जयंती दिवस है। सबसे पहले तो आप सबको गुरु पर्व के इस शुभ दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज के अपने इस ethics सेशन में हम बात करेंगे श्री Guru Nanak Dev जी से मिले हुए मॉरल और फिलोसॉफिकल लेसन्स के बारे में और जानेंगे कि किस तरह से ये मॉरल लेसन्स ना केवल हमारे जीवन में बल्कि हमारी एग्जामिनेशन के लिए भी काफ़ी ज़्यादा महत्वता रखते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज के अपने इस सेशन से। सबसे पहले तो ये कि अगर आप मेरी पीपीटीज़ या फिर पीडीएफ्स डाउनलोड करना चाहें, इन सभी सेशंस की पीपीटीज़ आपको टेलीग्राम के इस चैनल पर मिल जाती हैं। अगर आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहें, मुझे मैसेज भेजना चाहें, कोई सवाल पूछना चाहें तो आप इंस्टाग्राम के इस हैंडल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरी बात ये दोस्तों कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी को लेकर सीरियस हैं तो आप UPSC live foundation batch by StudyIQ IAS join कर सकते हैं। ये हमारा एट्थ LIVE Foundation Batch है जो कि फोर्टीन्थ नवंबर को शुरू होने जा रहा है। आपको अगर ये Batch डिस्काउंटेड प्राइजेस पे अवेल करना है तो आप चाँद लाइव का कोड इस्तेमाल कर सकते हैं और काफ़ी हैवी डिस्काउंट आपको इसमें मिल जाएगा। चलिए अब बात करते हैं आज के हमारे मेन टॉपिक की। Guru Nanak Dev जी की अगर हम बात करें तो देखिए दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको कहा कि ये सिखों के प्रथम गुरु थे। इनका जो बर्थ ईयर है that is 1469 और 1539 में ही पास्ड अवे। ऐसा हमें यहाँ पे जो, अ, इनके जीवन को पढ़ने के बाद पता चलता है वो ये कि इनके जीवन का जो मेन मैसेज था that is religious unity, that is God is one, एक ओंकार, यानी कि ओंकार एक है, गॉड एक है, भगवान एक है और वो सबके अंदर बराबर बसता है। अपने इसी रिलीजियस मैसेज को स्प्रेड करने के लिए Guru Nanak Dev जी ने न केवल भारत बल्कि इंडियन सबकॉन्टिनेंट के अलावा एशिया के और भी कई सारे कोनों में ये जाते हैं, खास करके वो सभी भूमियों पर जहाँ पर हिंदुइज्म या फिर इस्लाम धर्म बसा हुआ था या फिर उस समय चल रहा था। सो, हमें देखने को मिलता है कि मिडल ईस्ट हो गया जैसे कि मक्का, मदीना, या फिर तिब्बत हो गया, हिंदुइज्म जहाँ पर था, या फिर बौद्ध धर्म भी जहाँ पर था, इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट हो गया। सो, अलग-अलग कोनों में ये जाते हैं और अपने इस मैसेज को स्प्रेड करते हैं। दूसरी बात ये, अगर इनके हम, अ, बचपन की बात करें, इनकी फैमिली की बात करें तो अगेन इनके जो फादर थे he was Kalyan Chand Das Bedi, जिनको हम शॉर्ट फॉर्म में मेहता कालू कहते हैं, और इनकी जो माता थी उनका नाम था माता तृप्ता। ये एक हिंदू खत्री परिवार में पैदा हुए। सो इनके जो फादर थे वो हिंदू खत्री थे एंड ये मर्चेंट थे, अकाउंटेंट का भी काम करते थे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इनकी जो जर्नीज थी उन्हें उदासी कहा जाता है, उदासियां कहा जाता है। सो नौ खंड यानी कि धरती के नौ अलग-अलग भूभागों में इनका जाना हुआ, ऐसा इनकी साखियों से हमें पढ़ने को मिलता है। चलिए बात करते हैं इनके मेन फिलोसॉफिकल या मॉरल लेसन्स की। सबसे पहला जो मॉरल लेसन सोसाइटी के लिए इन्होंने दिया that was वंड छको, यानी कि आप सबको, हमें अगर भगवान ने कुछ दिया है, if we have been you know blessed by the God, तो it is our duty to share it with those who are in need before consuming for self. So ये इनका मैसेज था।
Sharing whatever God has given you with others and helping those who are in need is what Shri Guru Nanak Dev Ji preached all his life. उन्होंने कहा, with the grace of Lord, whatever you have received, share it with the needy and then consume. हमें दूसरों के साथ शेयर करना चाहिए। सो ये इनका पहला मैसेज। उसके बाद था किरत करो। नाउ किरत करो का मतलब क्या होता है कि आपका जो जी आजीविका का साधन है उसे आपको बड़ी ही ईमानदारी से आजीविका को कमाना चाहिए। इस तरह से आपका आजीविका का साधन होना चाहिए। सो मीन्स ऑफ लाइवलीहुड जो है वो यहाँ पर ऑनेस्ट होने चाहिए। One should not exploit others to enjoy self happiness. आपको अपनी जो अर्निंग करनी है वो उसमें फ्रॉड नहीं होना चाहिए and you should work diligently with honesty. आपको यहाँ पर अपनी मेहनत पे विश्वास रखना चाहिए। यहाँ पर चोरी चकारी या फिर ठगी जैसे इन कृत्यों में नहीं जाना चाहिए। इसे किरत करना कहते हैं। सो इनका जो मैसेज था ना, वंड छको किरत करो, ये कंबाइंड यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। फिर तीसरा आ जाता है नाम जपो, यानी कि to chant the name of Lord, to chant the name of true God. So यहाँ पर जो असली मालिक है, असली खुदा है, असली भगवान है, उसका नाम जपने के लिए ये कहते हैं। Shri Guru Nanak Dev ji emphasized meditating on God's name to gain control over five senses. अब देखिए, इनके पांच सेंसेस या पांच विकारों की गुरु नानक देव जी ने बात की है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार। सो ये पांच विकार हैं जो कि इन्होंने कहा कि पांच जो हमारी सेंसेस है, फाइव सेंसेस, जिन्हें पांच इंद्रियां भी कहा जाता है, उनसे वो पांच विकार निकलते हैं। सो काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, यानी कि lust, anger, greed, attachment and ego. अगर हम इन पांच विकारों से छुटकारा पाना चाहते हैं तो हमें क्या करना होगा? हमें भगवान का नाम यहाँ पे रिसाइट करना होगा। और मन जीते जगजीत की जो आप हमेशा कहावत सुनते भी हैं, वो उनका उसका भी मतलब यही है कि अगर आपने अपने पांचों विकारों को काबू कर लिया, ये पांच विकार आते क्यों हैं, या ये हमारी जो फाइव सेंसेस हैं इनको कंट्रोल कौन करता है? अगर हम यूं कहें कि ये अगर फाइव सेंसेस पांच घोड़े हैं तो इन फाइव हॉर्सेस को कंट्रोल करने वाला जो सारथी है वो हमारा मन है। सो, अगर हमने मन को काबू करना है, मन को कंट्रोल करना है जो कि अल्टीमेटली कंट्रोल करता है फाइव सेंसेस को, तो हमें जो ट्रू गॉड है उसका नेम चैंट करना चाहिए। ऐसा मैसेज इन्होंने दिया। फिर उसके बाद आता है सरबत दा भला। नाउ अगेन हम हिंदुइज्म में भी बात करते हैं, Lord, what we say is that वसुधैव कुटुंबकम, यानी कि whole world is one big family. जब हम ये कह देते हैं हिंदुइज्म में कि सारा जो समाज है या सारी दुनिया एक ही परिवार है, तो हम किसी का बुरा भला, किसी का बुरा मांग ही नहीं सकते, right. So basically similar way में हमें यहाँ पे देखने को मिलता है सरबत दा भला मीन्स व्हाट, कि सबका भला मांगना चाहिए।
भगवान से अगर आप प्रे करते भी हो तो खुद के लिए ही नहीं, सबके लिए भला मांगना चाहिए। Alright, so ask Lord for everyone's happiness, this is what Guru Nanak Dev ji emphasized. उन्होंने कंसेप्ट ऑफ यूनिवर्सल ब्रदरहुड पर काफी जोर दिया है। So he said that despite religion, caste, gender, everyone should seek well for others, only then can one achieve the goodness in return, right? So इन अगर हम हिंदू सिखिज्म से अगर आपको थोड़ा सा भी अगर वास्ता है, आपको थोड़ा सा भी आइडिया है, तो सिखिज्म में अरदास की जाती है। अरदास is a prayer to, to the God. अब वो अरदास के एंड में भी कहा जाता है नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे सरबत दा भला। So basically what does it mean that Nanak with your name and blessing may everyone in the world prosper and be in peace. So ये अरदास में सिखिज्म में भी इसे कहा जाता है, ठीक है। चलिए, सो ये एक और मैसेज हमने यहाँ पे पढ़ा। फिर आता है speak the truth without any fear, यानी कि हमें बिना किसी डर के सच के ऊपर चलना चाहिए, सच के रास्ते पर चलना चाहिए, सच, सच के मार्ग पर आपको चलना चाहिए बिना डरे। इन्होंने कहा कि अगर आप झूठ के रास्ते पर चलकर कोई, कोई टेम्परेरी विक्ट्री हासिल भी कर लेते हो, अगेन विक्ट्री हासिल भी कर लेते हो, तो वो टेम्परेरी है, वो एवर लास्टिंग नहीं है। तो झूठ के रास्ते पर जो पाई गई विक्ट्री है उसका भी कोई फायदा नहीं है। और सच बोलने का हुक्म भी है, यानी कि जो सिखिज्म के फॉलोअर्स हैं उनको गुरु से जो हुक्म मिला है वो यही हुक्म है कि आपको सच बोलना चाहिए। ना फिर आता है जी सेल्फ सरेंडर। सेल्फ सरेंडर का मतलब क्या है? देखिए, सेल्फ सरेंडर का मतलब होता है to surrender yourself and ego. जो मन है हमारा, जो कि मैं है, जो मैं में रहता है कि मैं बहुत कुछ हूं, मैंने बहुत कुछ बना लिया है, मैं कहीं पहुंच गया हूं, ये जो सेल्फ ईगो है ये सरेंडर करने की जरूरत है। ये इन्होंने ऐसा कहा। According to him to get the blessings surrender of ego is essential. ये कहते हैं कि देखो, या तो आप हो सकते हो या भगवान हो सकते हैं, आप और भगवान नहीं हो सकते हो। आपको अपने आप को सरेंडर करना होगा, अपनी ईगो को सरेंडर करना होगा बेसिकली, तभी आप भगवान को पा पाएंगे। सो ब्लेसिंग्स को पाने के लिए ईगो को सरेंडर करना जरूरी है। Those who do not surrender themselves and their ego are not blessed with the grace of God. So ये इनका मैसेज था। फिर आता है जी faith in theory of karma. Guru Nanak Dev ji का ऐसा मानना था कि आज हमारे जीवन में जो भी सुख, जो भी दुख हम भोग रहे हैं, ये हमारे पुराने जन्म के कर्मों का ही फल है। सो, उनका ऐसा मानना था कि कर्म थ्योरी जो है वो बिल्कुल सच है। सो, कर्म में उनका विश्वास था। Guru Nanak Dev ji believed in the principle of karma. He had a deep faith that the man is born and dies according to his karma. Guruji told people that they should recite name along with doing good deeds so that after their death their soul gets salvation. So कर्म के बंधन से छुटकारा पाने का जो तरीका है, जन्म मरण के बंधन से जो छुटकारा पाने का तरीका इन्होंने बताया वो था कि आप नाम जपो ताकि सेल्वेशन को प्राप्त कर सकें। फिर आता है belief in brotherhood. Again brotherhood and universal brotherhood को इन्होंने टीच किया। अभी हमने वो भी देखा कि सरबत दा भला भी इन्होंने कहा।
सो, यहाँ पर इनका मैसेज था कि भाई आपको कास्ट, कलर, क्रीड, रिलीजन, इन सभी लाइनों से ऊपर उठना होगा, सबको एक समान समझकर एक परिवार का हिस्सा मानना होगा। ये इनका मैसेज था। एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज एक और था इनका, कहते जी सो क्यों मंदा आखिए जित जन जम्मे राजान, यानी कि जिसने राजाओं को भी जन्म दिया, जिसने सबको जन्म दिया, यानी कि जननी यानी कि स्त्री, उसे आप बुरा किस तरह से कह सकते हैं। So basically he believed in the dignity and in the equalness of the women also. Women empowerment में भी इनका विश्वास रहा, महिलाओं को ये हमेशा से उच्च दर्जे से देखते रहे। चलिए उसके बाद आता है एम्फेसिस ऑन मोरालिटी। सो ये जितने भी आपने प्रिंसिपल्स पढ़े वो सब एक ही रास्ते पर आपको चलने के लिए बात करते हैं, that is to lead a pious life, to speak truth, not to steal, to earn your livelihood honestly, not to hurt anyone and to help everyone in needy. यानी कि आपको नैतिकता के मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करते हैं ये सभी के सभी जो मंत्र हमने अभी देखे। फिर उसके बाद आता है disbelief in penance. Now please understand, Guru Nanak Dev ji का यहाँ पे जो मैसेज है वो स्पष्ट है। Guru Nanak Dev जी कहते हैं कि हमें एक्सट्रीम्स में नहीं जाना है। कई लोग क्या होता है कि एक्सट्रीम में जाते हैं, again they want to achieve God, they want to achieve salvation, but उनके जो मेथड होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम हो जाते हैं। यानी कि पहाड़ों में चले गए, परिवार को त्याग दिया, इस तरह से अपनी जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी की ड्यूटीज़ हैं उन्हें छोड़कर चले गए, बीवी बच्चों को छोड़कर चले गए या फिर पति को छोड़कर चले गए। Guru Nanak Dev जी का मैसेज स्पष्ट था, उनका कहना था कि भाई हमें यहाँ पर एक्सट्रीम्स में नहीं जाना है, we have to be like a lotus, जो कि एक गंदे तालाब में भी रहकर अपने आप को पवित्र रखता है। सो बेसिकली अगर हमें परमात्मा से मिलना भी है, मिलाप भी करना है या फिर हमें सेल्वेशन प्राप्त भी करनी है, तब भी हमें एक्सट्रीम रास्तों पर जाने की ज़रूरत नहीं है। हमें उस कमल की तरह होना है जो कि कीचड़ में खिलता है, यानी कि दुनिया की या फिर माया के इस बंधन में रहते हुए, जाल में रहते हुए भी अपने आप को माया से ऊपर रखना है और भक्ति करनी है, नाम जपना है और अपनी रोज़मर्रा की ड्यूटीज़ को भी ऑनेस्टली निभाते रहना है। So he believed that he was not in favour of renouncing the world and doing penance in jungles and caves. He said that man should forgo love for materialistic things, surrender ego, live amongst the people like a flower of lotus lives in muddy water. So ये इनका मैसेज था यहाँ पर कि एक्सट्रीम्स में जाने की आवश्यकता हमें नहीं है। ये कुछ मेन मैसेजेस हमने इनके पढ़े जो कि सोशल लाइफ में बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है। ये मैसेजेस को हम सभी को धारण करने की ज़रूरत है। आई होप कि आपको ये सेशन समझ आया होगा, पसंद आएगा। अगले सेशन में फिर एक बार मिलेंगे दोस्तों। Till then thank you and have a great day ahead.